समावेशी सिक्षा के अंतरगत धमतरी जिला में फीजियो थेरेपिस्ट और स्पीच थेरेपिस्ट के एक एक पद भरती किये जाने हैं दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं जीरो पीरिड आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जिला-哇 परियोजिना- कार्याल है समग्र सिक्षा जिला-धमतरी के एक विज्ध्यापन पर यह विज्ध्यापन यू तो केवल दो पदों के लिए हैं। परंच्य जरूरी इसलिए है क्योंकि समावेशी सिक्षा के एक अंत्रगत इन दो पदों की की भरती होनी है और ऐसे प्रक्रक्ति निकलते हैं इसलिए जिन अभ्या specs या यूवाउं के पास ये योग्यता होती है निको ऐसे आवसर कम मिलते हैं हालъकि यह गता प्रकार प्रक्रक्रील सुचिनी स्राथ हिए दो छयासां काम है तो मैं इस वीडियो में आपके साथ इसी विश्यापर चर्चा कर रहा हूँ समगल्सिक्षा कें अंतर कर समगल्सिक्षा में filmed तरफेक्षट और speech therapist यह दो पड़ों की भरती करनी है और यह जो भरती होंगी वो सभावसिश्चा के बहतर क्रिया नोयन के लिए जिला इस तर पर होनी है और निश्चित मानदे होगा और इस निश्चित मानदे में 30 मार्च 2000 तक के लिए 2023 तक के लिए स्विकृर्टी प्राप्त हुई है और इस पद पर आवेदन के लिए अंतिम्ति थी 39 यानि की 30 सितंबर है 30 सितंबर तक आप चाहें तो इसमें आवेदन कर सकते हैं एक एक पद दोनों केटेगरी में है फीजियो थेरापिस पर भी एक पद है और स्पीच थेरापिस पर भी एक पद है और दोनों अनारक्षित श उसको प्रापर मेंटेनेंस रखनी उसकी फिर उनको ठेरपी देना है ठेरपी के लिए जो सहायक सामगर्य उपकरण की जरुरत होगी उनका संपुर्ण दाईतों वहन करना है संसाधन के अंदरों में ठेरपी के लिए विशेस आवशकता वले बच्चों को BRP के सयोग से संसाधन स्रोत के अंदरों तक पहुँच बनाने में सहायता करना पालकों के साथ कौंसलिंग करना अभिभागों को प्रेडीत करना और मार्ग दर्शन करना इसके अलावा आवशकता अंसार अन्य विकास खंडों बेबी विशेस आवशकता वाले बच्चों को ठेरपी प्रदान करना आपका करतावे होगा इसके लिए जो सेक्शन क्यों क्याता है वो आपको शास्की मानेताबराफ संस्था से बेचलाराफ फीजियो थेरपी का डिगरी कोर्स होना आवशक है 36 गड़ फीजियो थेरपी परिशद में आपका पंजियन जो है वो जीवित होना चाहिए इसी तरह से स्पीज थेरपिस्ट के लिए आपको मानेताबराफ संस्था से बी ए ए एसल पी डिगरी कोर्स आवशक है और आरसी आई में आपका जीवित पंजियन ज़रूरी है यह जो नियुक्ति होगी पूर्णता आइस्थाई होगी और निर्धारित आवधी के लिए होगी आवेदक कलेक्टर एंपदेन जिला मिसान संचालक को नियमित नियुक्ति है तू कोई दावा नहीं कर सकेगा अनुबंद के आधार पर आइस्थाई रूप से कारे कर रहा उमिदवार मानदे वृधी और नियमिती करण के लिए नियाले में कोई याची का दायर रही कर सकेगा इस बात का भी इसमें उल्लेख है अब जिन केंडिडेट्स का सेलेक्शन हो जाएगा उनको एक एग्रिमेंट साइन करना पड़ेगा एक अनुबंद पर हस्ताक्षर करना होगा और करार अनुबंद के उल्लंगन के मामले में अनुबंद रद्दमाना जाएगा इसकी कोई सूचना नहीं दी जाएगी रिक्तियों की जो संख्या है ये परिवर्तनी है कम या ज्यादा हो सकती है आयू सीमा में छूट जो साशन के नियम है उनके इसाब से होगा और निश्चित रासी जो मिलेगी इसमें 20,000 रुपे प्रतिमा आपको भुक्तान किया जाएगा इसके अलावा किसी तरह की कोई भत्ते की पातरता नहीं होगी नियूनतम आयू 21 वर्स की हो अधिकतम आयू 45 वर्स की हो आयू की पुष्टी के लिए आपको अपना हाई स्कूल का सर्टिपिकेट प्रोड्यूस करना पड़ेगा रोजगार आफिस में आपका जिवीत पंजियर होना भी जरूरी है और सारे डाक्यूमेंट्स को आपको सेल्फ अटेस्टेट करके भेजना होगा आवेदक को आवेदन के साथ 10 रुपए का एक डाक टिकेट का स्वयम का पता लिखा लिफाफा भी इसमें सलगने करना है संतरी जिले के वेबसाइट पर मिल जाएगी आप जाकर के वहां से डाउनलोड कर सकते हैं पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं आवेदन पत्र का प्रारूप भी उस पे उपलब्द है मैं आपको दिखा देता हूं इसमें आपको एक फोटो की जरूरत पड़ेगी आवेदित पत् अगर जनरल है तो जनरल लिखेंगे आपका लिंक का यहां पर दिखाना है पुरूष्य महिला क्या है पत्र वहार का पूरा पत्ता लिखना है स्थाई निवास का पत्ता लिखना है मोबाइल नंबर लिखना है और 36 फीजियो थेरपिस्ट परिशत का नाम लिखना है उसका पंगीर क्रव狗 लिखना है डीनांक लिखना है अगर आप mercato wes už अगर आप किस कैटेगरी में आ रहा है वडू क्यूर्प करने विवाहित है विदुल है पृत्यक्ता है यह सारे चीज़ों में से जो भी आप श और आप उसको की है संस्था का नाम क्या है पुर्णांग प्रतिशत शेणी सारी चीज़े अगर आपने कहीं पहले काम किया तो उसका अनुगा निकना है और कोई योग्यता आपके पास है तो उसका विवरंड देना है और सारे डाकुमेंट्स जो आप इस फार्म के साथ अटैच कर रहे हैं उसका एक डीटेल देना है लास्ट में आपको अपना सिगनेचर करना है और सबसे आखिर में आपको एक अंडर्टेकिंग देनी घोश्टा पत्र जिसमें यह बताना है कि सारी जानकारी जो आप दे रहे हैं वह सही है आंत्र में अस्ताक्षार करना नाम पता निकना है तो पुर्शुब कामनाओं के साथ ये वीडियो मैं यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ, आगे फिर नई वीडियो में आप से बुलाकात करूंगा, तब तक के लिए मुझे दीजे इजाजत, आप अपने ख्याल रखिये, साथ में उनका ख्याल रखिये, जो आपका ख्याल रखते है नदधो, नदधो.